Hello everyone, AMU class 11 self finance की काउंसलिंग शेड्यूल आ गई है। स्टूडेंट आप लोग को काउंसलिंग ऑनलाइन करना है, सारे लोगों को रजिस्ट्रेशन, लॉगिन और डॉक्यूमेंट अपलोड आपको ऑनलाइन करना है। स्टूडेंट आपको सिर्फ एक ही बार चांस मिला है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, लॉगिन करने के लिए, यानी कि काउंसलिंग करने के लिए। तो सारे लोग एक ही बार में काउंसलिंग कर लें। अगर कोई काउंसलिंग नहीं कर पाता है तो वो दोबारा काउंसलिंग नहीं कर पाएगा और वो काउंसलिंग से बाहर हो जाएगा, यानी कि दोबारा उसको एडमिशन नहीं मिल पाएगा। तो सारे लोग बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखें, लास्ट तक देखें। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको काउंसलिंग कैसे करनी है, आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, लॉगिन कैसे करना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करना है, मैं ये भी बताऊंगा आपको। अभी मैं वन बाई वन करके बताता हूँ, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे। और इससे पहले हम बात कर लेते हैं काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए हो वो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को भी लाइक कर लें। स्टूडेंट सबसे पहले हम काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में बात कर लेते हैं। काउंसलिंग शेड्यूल आप देख सकते हैं 30 नवंबर से स्टार्ट हो रहा है 2 दिसंबर तक, यानी कि आपको टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल कितने दिन का टाइम दिया गया है, 3 दिन का टाइम दिया गया है। तो आप 30 नवंबर को कर सकते हैं या फिर 1 दिसंबर या 2 दिसंबर को, इन 3 डेट में से किसी एक डेट में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा इसके बारे में अभी हम बात करते हैं, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करना होगा इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। 3 दिसंबर से 5 दिसंबर के बीच में आपका वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स हो जाएगा। स्टूडेंट अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको दोबारा से चांस मिलेगा रीसबमिट करने के लिए। लेकिन स्टूडेंट आप लोग अगर मुझे फॉलो करेंगे तो आप जानते हैं कि मैं लगातार 2 साल से काउंसलिंग करवा रहा हूं, तो आप लोग अगर मुझे फॉलो करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट्स रिजेक्ट नहीं होगा, एक ही बार में वेरीफाई हो जाएगा। और एक ही एक ही बार में वेरीफाई हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि फिर आप परेशान होंगे, दोबारा से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे, री वेरीफाई होगा, ठीक है, तो अच्छा नहीं रहता। इसलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखें और सारी चीज़ों को फॉलो करें, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 3 दिसंबर से 5 दिसंबर के बीच में, यानी कि अब एक और बात, यहाँ पे लोग अब क्या करते हैं 3 दिसंबर को ही कमेंट करना शुरू कर देते हैं कि उनका वेरीफाई नहीं हुआ ये, तो उनको क्या करना है कि 5 दिसंबर तक वेट करना होगा, ठीक है। 5 दिसंबर तक शाम तक वेरीफाई हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि नेक्स्ट डे तक भी वेरिफिकेशन चलता रहता है, ठीक है, और वेरिफिकेशन वन बाई वन चलता है, ये नहीं कि सारे लोगों का एक साथ वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग को 5 दिसंबर 6 दिसंबर तक वेरीफिकेशन का इंतजार करना है। बस आपको क्या करना है, जब आप काउंसलिंग कर लेंगे तो अभी मैं बताऊंगा कि सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा जब आपकी काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। स्टूडेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम होती है तो आपके लॉगिन पोर्टल में वहाँ पे लिख करके आ जाए आ जाएगा कि आपको आपके इस डॉक्यूमेंट में प्रॉब्लम है, आपको दोबारा से टाइम मिलेगा डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए, ठीक है स्टूडेंट। 7 दिसंबर को वेरिफिकेशन ऑफ रीसबमिटेड डॉक्यूमेंट्स होगा। यहाँ पे अगर किसी स्टूडेंट को लगता है कि वो काउंसलिंग नहीं कर सकता तो वो हमें मेल कर सकता है S C I Aligarh at the rate Gmail dot com पे, उसकी काउंसलिंग बहुत ही स्मूथ वे में कर दी जाएगी, ठीक है। और जो काउंसलिंग का चार्ज है वो 300 रुपीज़ होगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेवन्थ दिसंबर को वेरिफिकेशन ऑफ रीसबमिटेड डॉक्यूमेंट हो जाएगा। 8 दिसंबर से 9 दिसंबर के बीच में preparation and display of form list 1 आ जाएगी, यानी कि जितने भी लोग, सारे लोगों का नाम आ जाएगा क्योंकि सारे लोगों को स्कूल अलॉट हो चुका है, ठीक है। तो 8 से 9 दिसंबर के बीच में आपकी लिस्ट आ जाएगी और 10 से 11 दिसंबर के बीच में आपको 27,000 रुपये का Payment करना होगा। Payment कैसे करना है उससे रिलेटेड मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा करके देख लें उस वीडियो को, उसी तरीके से आप Payment करिएगा, अदरवाइज Payment में आपके प्रॉब्लम होगी, फिर आप परेशान हो जाएंगे, ठीक है।
और 12 दिसंबर को आप देख सकते हैं आपका ग्रेस पीरियड विद फाइन, यानी कि अगर आप 11 दिसंबर तक Payment नहीं कर पाते तो आपको फाइन देना पड़ेगा 12 दिसंबर को, और फिर आप Payment कर सकते हैं। ये था पूरा काउंसलिंग शेड्यूल स्टूडेंट, बहुत ध्यान से देख लें स्टूडेंट, आपको दोबारा नहीं चांस मिलेगा, आप कुछ भी कर लेंगे, आप एडमिशन आपको नहीं मिलेगा अगर आप इस डेट में नहीं करते हैं, ठीक है स्टूडेंट। इसके बाद स्टूडेंट अब हम बात कर लेते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से अपलोड करने हैं और कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्या करना है कि AMU कंट्रोलर की वेबसाइट ओपन करनी है। वेबसाइट ओपन करने के बाद स्टूडेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं display of firm admission list है, उसके नीचे है online counselling slash admission portal. जब आप इसको ओपन करेंगे स्टूडेंट तो इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, जो भी स्टूडेंट काउंसलिंग नहीं किए होंगे वो साइन अप पे जाएंगे, और जो अगर रेगुलर की काउंसलिंग कर लिए होंगे तो वो लॉगिन पे जा सकते हैं। लॉगिन पे जब जाएंगे तो उनका सारे डॉक्यूमेंट्स ऑलरेडी अपलोड रहेंगे, बस उनको सबमिट करना होगा, ठीक है। उनको कुछ भी नहीं करना होता है जो ऑलरेडी काउंसलिंग किए रहते हैं, ठीक है। उनको बस जब लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद अभी मैं बताता हूँ कि उनका किस तरीके से शो करेगा। पहले नया रजिस्ट्रेशन नया रजिस्ट्रेशन देख लेते हैं कि कैसे करना होगा। जब आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आपको साइन अप के ऑप्शन पे जाना होगा, roll number, application number, date of birth enter करना होगा, सबमिट कर देना होगा, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इंटर करनी होगी, दोनों पे ओटीपी आएगा, आप वहाँ पे ओटीपी पे ओटीपी इंटर कर देंगे, सबमिट कर देंगे, आपका लॉगिन हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। इस तरीके से आपका हो जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा। जब आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद इस तरीके से आपका इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ये सारी जो भी मैं बता रहा हूँ काउंसलिंग, ये आपको लैपटॉप से करना है या डेस्कटॉप से, आपको मोबाइल से नहीं करना। मोबाइल से करने में बहुत बार प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। और अगर आप नहीं कर, कर सकते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं SCI Aligarh at the rate Gmail dot com पर, ठीक है स्टूडेंट। तो स्टूडेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि फोटो पे जाना होगा, ठीक है स्टूडेंट। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेलेक्ट अपलोड टाइप, यहाँ पे आप जा, जाएंगे, यहाँ पे आपको फोटो सेलेक्ट करना होगा और चूज फाइल, यहाँ पे जेपीजी, पीएनजी और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीडीएफ भी अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम फाइल साइज 2 एमबी का होना चाहिए। आप फोटो अपलोड कर देंगे, आपका फोटो अपलोड हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट आपको सिग्नेचर अपलोड करना होगा। तो फोटो के बाद आपको क्या करना होगा, फोटो अपलोड हो जाएगा। और आप देख सकते हैं जब फोटो अपलोड हो जाएगा तो आपका इस तरीके से फोटो अपलोड हो जाएगा। आप जाकर के यहाँ पे ओपन भी कर सकते हो, ओपन करके देख सकते हैं, ठीक है, आपका फोटो अपलोड हो गया। और यहाँ पे 1 लिख करके आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद आपको सिग्नेचर अपलोड करना होगा, ठीक है स्टूडेंट। सिग्नेचर आप अपलोड बहुत क्लियर अपलोड करिएगा, ऐसा ना हो कि ब्लर हो, ठीक है। उसके बाद आपको हाई स्कूल की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। स्टूडेंट हाई स्कूल की मार्कशीट अगर आपके बैक साइड में भी कुछ लिखा हुआ है तो आप दोनों अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे आपका 2 लिख करके आ जाएगा, यहाँ पे आप मार्कशीट, हाई स्कूल मार्कशीट यहाँ पे इंटर करेंगे तो आपकी इंटर हो जाएगी, ठीक है। एक बार और हाई स्कूल मार्कशीट आप करेंगे तो 2 हो जाएगा, मतलब फ्रंट और बैक दोनों आ जाएगा, ठीक है। और फ्रंट और बैक दोनों अपलोड कर दें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। और इंटरमीडिएट में आपको कुछ भी नहीं अपलोड करना है क्योंकि आप सेल्फ फाइनेंस के लिए काउंसलिंग कर रहे हैं, आप 10th पास है। ओरिजिनल मार्कशीट की आपकी फोटो अपलोड करनी है यहाँ पे। अगर आपके पास नहीं है तो डिजी लॉकर वाली आप कॉलेज से वेरीफाई कर लें, स्कूल से वेरीफाई करवा लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। हो सकता है डिजी लॉकर वाली आप लगाएं तो हो सकता है वेरीफाई हो जाए, लेकिन कोशिश आप लोग सारे लोग करें कि ओरिजिनल मार्कशीट की, ठीक है, ओरिजिनल मार्कशीट की कोशिश करें। अगर किसी के पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है तो डिजी लॉकर वाली मार्कशीट निकलवा करके आप स्कूल से वेरीफाई करवा लें, ठीक है स्टूडेंट। इंटरमीडिएट में आपको कुछ भी नहीं अपलोड करना है, ग्रेजुएशन में कुछ भी नहीं, मास्टर में कुछ भी नहीं। अदर्स में अगर आपके पास टीसी है और करेक्टर सर्टिफिकेट है तो आप लोग अपलोड कर सकते हैं अदर्स में, ठीक है। ट्रांसफर सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट दोनों अपलोड कर। अगर आपके पास ट्रांसफर सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट या करेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपकी काउंसलिंग हो जाएगी। फिजिकल रिपोर्टिंग में आपको देना पड़ेगा। उसके बाद स्टूडेंट बात यहाँ पे आ जाती है स्पेशल कैटेगरी में। स्पेशल कैटेगरी में अगर आप ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, सीए हैं या सीई हैं तो आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। स्पेशल कैटेगरी में स्टूडेंट अगर आप सीए हैं तो आपके फादर या मदर की मार्कशीट या डिग्री अपलोड करनी होगी और, और साथ में आपको एक और डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो सीए और सीई वाले हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप जाकर डाउनलोड कर लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं proforma for admission under children of alumni CA category, ठीक है। और आप अपलोड कर दें, अगर आपके पास कोई भी कैटेगरी है तो आप अपलोड कर दें तो बेहतर रहता है, ठीक है। सीई का है तो यहाँ पे प्रोफार्मा मिल जाएगा और फादर और मदर की आप मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। और जो सेल्फ फाइनेंस एडमिशन होता है वो रिजर्वेशन पे नहीं होता है, लेकिन अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स है, कोई कैटेगरी आपने अपलोड की थी काउंसलिंग में या आपने काउंसलिंग में लगाया था कि आपके पास कोई कैटेगरी है तो आप अपलोड कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। इस तरीके से आपकी ये पूरी काउंसलिंग हो जाएगी, आप सबमिट कर देंगे, ठीक है स्टूडेंट। और आपको चॉइस फिलिंग तो करनी नहीं है क्योंकि चॉइस फिलिंग आप ऑलरेडी कर चुके हैं। उसके बाद स्टूडेंट जब आप काउंसलिंग कर देंगे स्टूडेंट तो आपका यहाँ पे सबमिटेड लिख करके आ जाएगा, जो स्टेटस यहाँ पे कंप्लीटेड लिख करके आएगा। सारे लोग यहाँ पे देख लेना कि सबमिटेड लिख करके आ रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर सबमिटेड नहीं लिख करके आ रहा, सबमिशन पेंडिंग आ रहा है, तो यानी कि आप ये समझ जाना कि आपका सबमिट नहीं हुआ, ठीक है। सारे लोग यहाँ पे सबमिट देख लेना कि सबमिट आ गया कि नहीं। तो स्टूडेंट ये पूरे तरीके से आपका काउंसलिंग हो जाएगा स्टूडेंट। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाइड एक्शन में वेरीफाइड लिख करके आ जाएगा, स्टेटस में वेरीफाइड लिख करके आ जाएगा जब आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। अब यहाँ पे आपको अगर कोई प्रॉब्लम आती है पूरे काउंसलिंग के दौरान, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जो भी स्टूडेंट चैनल पे नए हों वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। और स्टूडेंट जब Payment करना होगा तो Payment वाली वीडियो देख करके ही Payment करें। Payment का लिंक जो वीडियो मैंने बनाया था उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा करके देख सकते हैं किस तरीके से आपको Payment करना है। तो ठीक है स्टूडेंट्स, ओके, थैंक यू।